uttar pradesh में योगी सरकार के 3 साल पूरे होने जा रहे हैं। यूपी में ऐसा पहली बार होने जा रहा है जब कोई बीजेपी का नेता सीएम की कुर्सी पर 3 साल पूरे करेगा। दरअसल 19 मार्च 2017 को Yogi Adityanath ने यूपी के सीएम पद की शपथ ली थी। सीएम बनने से पहले महंत Yogi Adityanath की छवि एक कट्टर हिंदू नेता की थी। बता दें कि गोरखनाथ मठ की भी Ram Mandir आंदोलन में अहम भूमिका रही है। Ram Mandir आंदोलन से लेकर अब भव्य मंदिर निर्माण तक की Yogi Adityanath और उनके मठ की भूमिका की कहानी कुछ ऐसी है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के बाद मंदिर निर्माण में काफी तेजी आई है। मंदिर निर्माण के लिए ट्रस्ट बन चुका है, समिति बन चुकी है, सर्वे हो चुका है। रामलला को गर्भगृह से हटाने के लिए एक मेकशिफ्ट मंदिर तैयार हो रहा है। माना जा रहा है कि अयोध्या में इस बार रामनवमी दूसरे सालों की रामनवमी से कुछ अलग होने वाली है। वजह साफ है, रामनवमी के दिन रामलला टेंट से निकलकर फाइबर के बने मंदिर में विराजने वाले हैं। अयोध्या विवाद के पूरे इतिहास को देखें तो ये बात उभर कर सामने आती है कि राम जन्मभूमि मामले में जब कोई भी महत्वपूर्ण घटना घटी है, उसका संबंध गोरखनाथ मठ से जुड़ा रहा है। महंत दिग्विजयनाथ का इस आंदोलन में खास योगदान रहा है। दिग्विजयनाथ के निधन के बाद उनके शिष्य महंत अवैद्यनाथ ने मंदिर आंदोलन को आगे बढ़ाया था। Ram Mandir विवाद का सबसे अहम पड़ाव 23 दिसंबर 1949 की सुबह को आता है, जब बाबरी मस्जिद के मुख्य गुंबद के ठीक नीचे वाले कमरे में रामलला की मूर्तियां प्रकट हुई थी। बताया जाता है कि 22 से 23 दिसंबर 1949 की रात रामलला की मूर्तियां राम चबूतरा से उठकर मस्जिद के भीतरी हिस्से में रख दी गई थी। विवादित ढांचे में जब रामलला का प्रगटीकरण हुआ, उस दौरान वहां गोरखनाथ मंदिर के तत्कालीन महंत दिग्विजयनाथ मौजूद थे और कुछ साधु संतों के साथ कीर्तन कर रहे थे। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के बाद Yogi Adityanath ने अपने Twitter हैंडल से एक फोटो भी शेयर की थी। बता दें कि आदित्यनाथ ने जो फोटो शेयर की थी उसमें रामशिला के साथ गौरक्षक पीठ के पूर्व महंत दिग्विजयनाथ, अवैद्यनाथ और परमहंस रामचंद्र दास दिखाई दे रहे थे। 9 नवंबर 2019 को जब सुप्रीम कोर्ट ने अयोध्या विवाद पर अपना ऐतिहासिक फैसला दिया और विवादित जमीन रामलला को सौंपने की बात कही, तब गोरखनाथ के मौजूद महंत Yogi Adityanath ने यूपी की सत्ता संभाल रखी थी। सीएम बनने के बाद भी Yogi Adityanath का फोकस अयोध्या पर लगातार बना रहा और उसी का परिणाम है कि अयोध्या में तमाम योजनाओं के साथ साथ दीप प्रज्वलन का विश्व रिकॉर्ड भी बनाया गया। साथ ही सरयू तट पर भगवान राम की भव्य मूर्ति बनाने का प्रोजेक्ट भी उन्होंने शुरू कराया। अब Ram Mandir निर्माण की शुरुआत भी उन्हीं के कार्यकाल में होने वाली है। अंकित सिंह की रिपोर्ट, UP Tak.